दोस्तों आज हम Finance Nifty का Analysis करेंगे और यह जानने की कोसिस करेंगे कि Finance Nifty में Thursday के दिन कौन से लेबल इंपोर्टन रह सकते हैं किस लेबल तक के Finance Nifty हमें जाता हुए नजर आएंगा तो इसके सारे लेबल को हम यहां पे identify करेंगे और यहां यह देखने की कोसिस करेंगे किसके important support क्या है और important resistance क्या है आज जगर हम देखते हैं Finance Nifty में तो हम यहां पे Angel Spark application पे इंस्टाटेट का यूज़ कर रहे हैं Angel Spark application में इंस्टाटेट का यूज़ करना काफी easy, काफी आसान होता है क्यांकि हम यहां सेम विंटो से ही अपने tools को यहां पे draw कर सकते हैं जैसे कि हमने यह एक tool को लगाया हुआ है जो कि LA में यह tool का नाम है parallel channel app इसको हमने यहां पे draw किया करके रखा है इसके साथ हमने यहां पे एक indicator भी लगाया हुआ है जो आपको एक blue line में देखने को मिल रहा है जो ALMA indicator है साथ ही हमने यहां पे एक MSTD indicator का भी यूज किया है तो हम इस परकार के indicator को लगा सकते है इंडिकेटर लगाने के लिए एफेक्स option का हम यूज कर सकते हैं किसी भी समय हमें time frame को change करना है तो हम यहां से अपने time frame भी change कर सकते है और अगर हम future को buy या sale करना चाहते है तो यहां से buy button का use कर सके हम future buy कर सकते है यह वार पोजिशन बनने के और हम पी एंडेल हमको same window पर देखने को मिलता है और अगर हमें रहता है कि हमको अपना potential return book कर लेना चाहिए तो नीचे आपको sale की बटन देखने को मिलती है इस बटन पर simply click करके आप within a second में अपना potential return को book करके आप यहां से trade से बाहर आ सकते है तो इतना आसान होता है इंस्टा trade का use करना फिलाल में हम यहां पे analysis कर रहे है finance nifty के thursday के trading session में कि finance nifty किस परका से हमें movement दे सकता है तो जैसे कि आपको देखने को मिलेंगा कि कर के trading session में हमने यहां पे एक channel को draw किया था और बताया था कि यहां एक important label है और हमने इसके resistance line भी में यहां पर बताया थी इस line के ऊपर इसने संदर तरीके से movement दिया है और इसका है इसने एज़ा wijs 10 काम करने की कोसिगी है अब बात यह आती है कि फाइन सेटी के important label क्या सकते हैं तो फाइन सेकी इंपोर्टेंट लेवल बनता है कि यहां यह वाली जो एक निचे की line इसके लिए यह काम करती है एक support का का काम करती है और उपर की line जो है क्रेस्टेंस का line का काम करती है यानि कि अगर इंडेक्स है अगर इस लाइन तक के जाता है उपर वाली लाइन तक क्या आता है तो यहां से इमाना जा सकता है कि अगर इसके जो अपर लाइन है यह ब्रेक नहीं होती है तो वापीस सेम को इसके अंदर रिजेक्शन देखने को मिल सकता है और इसकी support line तक के base line तक क्या सकता है और इस line के नीचे भी आगा जाता है तो जो इसके support line है इस line तक के हमें finance safety का जो index है इसे दिफ होता हुआ नजर आएंगा ऐसे में बात करते हैं MSD line की तो MSD line में भी कि अच्छा खास कोई सावर हमें देखने को मिला है और finance safety का index हमें उपर की ओर trade करते हुए नजर आता है ऐसे में finance safety का जो important label हमें देखने को मिलता है इसमें हमें अगर option chain पर हम इसका analysis stress करें तो option chain पर हम आ जाते है option chain पर आने के बदम finance safety को तो में देखते है कि इसमें उपर side में जो important label बन रहा है किस point label पे बनते हुए नजर आते हैं और downside में क्या label हमें देखने को मिल सकते है तो हमें इसके अंदर उपर साट के लेबल की बात करें मिल सकते हैं इसमें जो हाईस्ट फॉज्टिन बन रही है यहां पिजो सपोर्ट की сय Boss कर दिसमें 18,500 का एक सपोर्ट आरा को ईसरे चिलोंग सपोर्ट हमें देखने को मिलता है और अपर साट जिए के अंदर जो 18600 का पाइस के अंदर हमें एक सपोर्ट के जैसारा बंते अब पॉइड कर रहे तो क्यों काम करता है लेकिन रजिस्टेंस में काफी पीछ चोटते हुँए नजर आ रहा है ऐसे में जो highest resistance के अगर हम अपसाइड में बात करें तो अपसाइड में 18,700 और 18,800 का और 18,900 के इतनी कोई खास पुज़ना में देखने को नहीं मिलती है इसलिए फाइन सेप्टी में इतना अच्छा कासा movement यहां पर बनते हुए नजर नहीं आया है लेकिन अगर हम यहां support की बात करें तो 18,500 का जो strike price है इस पर अच्छा कासा finance safety support लेकि बेठा हुआ है और साथी 18,600 के label पे भी हमें अच्छा कासा support बनते हुए नजर आ रहा है अगर finance safety 18,600 के price को hold कर देता है तो हमें finance safety में उपर की और 18,700-18,800 के label हमें देखने को मिल सकते है लेकिन अगर finance safety 18,600 के label को hold नहीं करता है और स्लिप होता है तो हमें 18,500 और 18,500 के नीचे के label भी हमें देखने को मिल सकते है तो इन लेबल के उपर हम यहां पर नजर रख सकते हैं लियान रख सकते हैं किसी भी समय हमों लगता है कि हमें लेखने को मिलता है और इसी को सेल कर सकते हैं या ओडर पर जाके हम सेल यूज करके हम अपने प्रेट से बाहर आ सकते हैं तो इतना आसान होता है एंजल स्पार्ग एप्लिकेशन में इंस्टा टेट को यूज करना तो अगर आपके पास नहीं है तो डिसकेप समय दी के लिंक स आज यह अपना डिमेट एकाउंट एंजल स्पार्ग के साथ उपन करें सांदर अपोर्चनिटी का बेनिफिट लें अगर हम बात करें यहां पर तो डाउनसाइड में बड़ी रेंची जो बात यहां पर सामने आती है यह 18630 का लेबर लेकर डाउनसाइड में देखने को मि अगर सकते हैं और तो तुस्त जो मार्केट ओपन होंगा तो तर्सड़े के दिन हमें 18600 का जो लेबल है काफी इंपॉर्टन लेबल है यह लेबल इसका एक सपोर्ट का काम करेंगा तो इस लेबल पे भी हम ध्यान रख सकते हैं तो उम्हींत का थे दोस्तों वीडियो जानक अगर आपको पसंद आई होंगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों में शेयर कीजिए चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेड नोटिफिकेशन को ओन कीजिए तक ही स्टॉक मार्केट से जुड़ा हार एक अप्डेट आपको समय समय पर मिल सके यह थैंक थैंक पर जानिंग बनिल्या मासाथ नमस्काल